हेलो एवरीवन, आप सभी के मन में एक डाउट होगा कि JEE Main 2023 की परीक्षा कब से स्टार्ट होगी, कब एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, रजिस्ट्रेशन कब आएगा, इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करें एग्जाम डेट्स के बारे में, तो जैसा कि न्यूज़ आर्टिकल्स में पता चल रहा है कि जो आपका नोटिफिकेशन है ये 20 नवंबर को रिलीज़ किया जाएगा। ये कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, अलग अलग न्यूज़ आर्टिकल्स में जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपको जानना ज़रूरी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका एग्जामिनेशन कब है। तो अभी के लिए जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको समझ लो। 20 नवंबर को आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा और नोटिफिकेशन के हिसाब से आपको नवंबर के लास्ट वीक तक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे जनवरी एग्जामिनेशन के लिए। और ये भी उम्मीद की जा रही है कि जो आपका अप्रैल का एग्ज़ाम है उसका जो रजिस्ट्रेशन है ये फरवरी 2023 से शुरू किया जाएगा। एग्ज़ाम आपके दो सेशन में होंगे, जनवरी और अप्रैल। और ये सारी चीज़ें अभी निकल के सामने आ रही हैं। और ये भी समझ लो कि जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो सेम रहेगा, जिस तरह से 2022 में एग्जामिनेशन पैटर्न था वही सेम पैटर्न रहने वाला है। आपको टोटल 90 क्वेश्चंस मिलेंगे जिसमें से आपको 75 क्वेश्चंस करने हैं। और जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं वो लगभग 10 या साढ़े दस लाख कैंडिडेट पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो कंपटीशन टफ रहने वाला है, तो आप अगर preparation कर रहे हो तो अच्छे से preparation करते रहो। 75% क्राइटेरिया को लेकर अभी कोई भी अपडेट नहीं आया है। जैसे ही कोई अपडेट आता है सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। तो इसलिए ये आप बिल्कुल मत सोचो कि 75% है या नहीं है। 75% मीन्स कि आपको N I T, triple I T और जी एफ टी आई में एडमिशन के लिए 75% क्लास ट्वेल्थ में रहना ज़रूरी है। आई आई टीज़ में भी के लिए भी 2021-2022 में ये सारी चीज़ें को हटा दी गई थी। तो ये कुछ अभी के लिए अपडेट है, आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। सिंपली आप जो न्यूज़ आर्टिकल्स की मदद से हम आपको अपडेट्स देते रहते हैं वो बस देख लो। 3-4 मिनट का समय आपका बस लगेगा और उसके बाद अपने preparation में लग जाओ। मॉक टेस्ट दो ताकि आपका प्रैक्टिस बना रहे और आपको पता चल सके क्या लेवल है आपका, कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं और आपको इससे प्रैक्टिस भी बना रहेगा। इसलिए चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और Share कर सकते हो। Thank you for watching, thank you.